Hi my dear student, आज जो मैं टॉपिक के साथ आया हूँ वो टॉपिक है विखंडन या विभाजन। इसे अंग्रेजी में Fission or Division कहते हैं। जैसा कि मैंने अलैंगिक जनन के प्रकार में लिखाया था कि अलैंगिक जनन आठ प्रकार के होते हैं, उसमें पहला जो टाइप मैंने लिखाया था वो था Fission या Division. तो आज हम देखते हैं कि अलैंगिक जनन विखंडन के द्वारा कैसे संपन्न होती है। तो देखिए, यहाँ पे एक बात को ध्यान रखिएगा कि कई अलैंगिक जनन में एक जीव से दो जीव और या एक से बहुत सारे जीव बनते हैं, लेकिन उसमें बेसिक अंतर होते हैं और उसी के आधार पर इसको अलग अलग रूपों में क्लासीफाइड की गई है। तो ये विखंडन या विभाजन जो है यह सामान्यतः या यूँ कहा जाए तो केवल और केवल एक कोशिकीय जीवों में पाया जाता है। एक कोशिकीय जीवों का यह जनन का प्रमुख विधि है। इसमें जीवों का शरीर एक या एक से अधिक बराबर आमापों में, बराबर भागों में बढ़ते हैं, अर्थात इसमें जनक का अस्तित्व समाप्त हो जाता है। इसको इस उदाहरण से आप समझ सकते हैं कि यदि आप एक गिलास में पानी लीजिए और सेम उसी तरह के गिलास में पानी को क्या कीजिए, दो एक जैसे गिलास में दो उस पानी को बांट दीजिए, तो इसमें कौन में जनक का जनक का भाग कहलाएगा और कौन संतति कहलाएगा ये आप डिफाइन नहीं कर पाएंगे। उसी प्रकार विखंडन या विभाजन एक कोशिकीय जीवों में होने वाला अलैंगिक जनन है, जिसमें उनका शरीर दो या दो से अधिक बराबर भागों में बढ़ता है। तो अब हम लोग देखते हैं विखंडन के प्रकार, विभाजन के प्रकार। विभाजन को या विखंडन द्वारा अलैंगिक जनन को तीन भागों में बांटा गया है। पहला द्वि विभाजन, दूसरा बहु विभाजन और तीसरा कोशिका द्रव्य विभाजन। इन तीन भागों में विभाजन को बांटा गया है। द्वि विभाजन को अंग्रेजी में बाइनरी Fission कहते हैं।
बहुविभाजन को मल्टीपल फिजन कहा जाता है, जबकि कोशिका द्रव्य विभाजन को प्लाज्मोटोमी कहते हैं। तो देखिए इस तीनों में बहुत बड़ा अंतर है जिसे कि हम लोग बारी बारी से देखेंगे। तो एट फर्स्ट हम लोग द्विविभाजन को देखते हैं। इससे पहले कि मैं इस टॉपिक में आगे बढ़ूं, आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे channel Biology Hub Prakash Sir AP को सब्सक्राइब करें और आगे की वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि मेरा सभी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। और इस प्रकार हम लोग दूर रहकर भी बायोलॉजी की तैयारी बेहतर तरीके से कर सकते हैं। और मेरे वीडियो बनाने के लिए मुझे उत्साह बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेरे इस वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए अब हम आप लोग को बाइनरी फिजन डिस्टर्ब मिटाने के लिए बाइनरी फिजन के बारे में देखते हैं। देखिए यहाँ पे टर्म है बाइनरी। बाइनरी मतलब होता है दो, बाइनरी मतलब जोड़ा, बाइनरी मतलब दो, और हिंदी में स्पष्ट रूप से है दुई, दुई मतलब दो और विभाजन मतलब बटना। मतलब इसमें एक कोशिकीय जीव का शरीर दो बराबर भागों में बटेगा। अर्थात जब किसी जीव का शरीर दो बराबर भागों में, जब किसी जीव का शरीर दो बराबर भागों में बंटता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे बाइनरी फिजन कहते हैं, द्विविभाजन कहते हैं। और द्विविभाजन अलग-अलग एक कोशिकीय जीवों में अलग-अलग प्रकार से होते हैं। अर्थात द्विविभाजन के भी प्रकार होते हैं। द्विविभाजन को मुख्य रूप से हम लोग चार भागों में बांट सकते हैं। द्विविभाजन को कितने भागों में बांट सकते हैं? तो चार भागों में बांट सकते हैं। पहला ए वन, दूसरा ए टू, तीसरा ए थ्री, चौथा ए फोर। तो ए वन में सरल द्विविभाजन, सरल द्विविभाजन, दूसरा जो टाइप है वो टाइप है लंबवत द्विविभाजन, लंबवत द्विविभाजन। तीसरा तिर्यक द्विविभाजन और चौथा जो है उसे अनुप्रस्थ द्विविभाजन कहते हैं। चौथा अनुप्रस्थ द्विविभाजन। यह जो द्विविभाजन को अलग अलग भागों में बांटा गया है, जीवों के शरीर के उस स्थान के आधार पर जहां से ये बढ़ता है, या यूं कहा जाए कि इनके शरीर के सेक्शन के आधार पर, यानी बटने के जो सेक्शन होते हैं ना, उस आधार पर इसे कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। तो एट फर्स्ट सरल द्विविभाजन को अंग्रेजी में simple binary fission, binary fission कहते हैं। लंबवत को longitudinal binary fission कहते हैं। तिर्यक को oblique, oblique O B L I Q U E binary fission कहते हैं, जबकि अनुप्रस्थ को transverse, transverse, transverse binary fission कहते हैं। अब देखिए इस प्रकार से विखंडन को तीन भागों में बांटा गया, द्विविभाजन, बहुविभाजन और कोशिका द्रव्य विभाजन। और इसमें से द्विविभाजन को पुनः चार भागों में बांटा गया है, सरल द्विविभाजन अर्थात सिंपल बाइनरी फिजन, लंबवत द्विविभाजन अर्थात लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन, तीसरा तिर्यक द्विविभाजन अर्थात ऑब्लिक्यू बाइनरी फिजन, चौथा अनुप्रस्थ द्विविभाजन अर्थात ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन। तो चलिए इसको हम बारी बारी से देखते हैं कि सरल द्विविभाजन क्या है, फिर देखेंगे लंबवत द्विविभाजन क्या है, फिर तिर्यक और फिर अंत में अनुप्रस्थ द्विविभाजन को हम लोग देखेंगे। तो एट फर्स्ट हम लोग सिंपल बाइनरी फिजन को एक्सप्लेन करते हैं।
देखिए, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, सिंपल मतलब साधारण बहुविभाजन। इसमें जो विभाजन अक्ष होगा शरीर में कहीं से भी बट सकता है। आप कहिएगा शरीर में कहीं से बटेगा तो फिर लंबवत क्यों नहीं कहेंगे, फिर तिर्यक क्यों नहीं कहेंगे, उसे साधारण बहुविभाजन क्यों कहेंगे, साधारण द्विविभाजन सॉरी साधारण द्विविभाजन क्यों कहेंगे? तो देखिए, ये जो गोलाकार लमसम या शरीर जो अनियमित आकार का जो एक कोशिकीय जीव होता है या उसमें होने वाला द्विविभाजन है। इसको एक एग्जाम्पल समझिए। घर में जिस समय रोटी बनाते हैं और अंतिम में एक लोइया बच जाता है तो आप क्या करते हो? यदि वो ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा है तो उसे दो बराबर भाग में बांट लेते हैं। तो उसे कहीं से भी बांट सकते हैं, किसी भी भाग से उसे बांट सकते हैं, यानी विभाजन का कुछ भी हो सकता है, तो उसे क्या कहेंगे? सरल द्विविभाजन कहेंगे। देखिए, सरल द्विविभाजन जो है उसमें विभाजन तल कुछ भी हो सकता है, कुछ भी होगा तो लंबा में यदि कुछ भी होता है, लंबवत होता है तो उसे लंबवत द्विविभाजन कहते हैं। तो ये जीव ही क्या होते हैं? गोलाकार होते हैं या अनियमित आकार के होते हैं, शरीर का आकार बदलते रहता है और उसके किसी भी तल पर से विभाजन की क्रिया हो सकती है। सरल द्विविभाजन मुख्य रूप से इसका बेस्ट एग्जाम्पल है वो है अमीबा, जो कि आप लोग पहले भी टेंथ में पढ़े होंगे। तो इसका जो एग्जाम्पल है अमीबा। तो देखिए अमीबा में क्या होता है, यहाँ पे देखिए, आप जानते हैं कि अमीबा अनियमित आकार का होता है। ये अमीबा है, इसमें ज़्यादा भाग मैं नहीं बनाऊंगा। इसे आप केंद्रक, इसे केंद्रक, केंद्रक, केंद्रक को क्या कहते हैं? न्यूक्लियस कहते हैं। और ये इसका ऊपर का झिल्ली हो गया, अमीबीय झिल्ली या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कुछ भी कह दीजिए, कोशिका झिल्ली। इसमें होता क्या है कि जब इसे अनुकूल परिस्थितियां मिलती है, अर्थात प्रचुर मात्रा में इसके भोजन मौजूद होते हैं, वातावरण का टेम्परेचर, वातावरण में जो वायुमंडलीय दाब है, ये सभी जब इसके अनुकूल होती है तो ये क्या करता है, एट फर्स्ट आकार में वृद्धि करता है। ये एट फर्स्ट आकार में वृद्धि करता है और इसका केंद्रक भी आकार में बढ़ते जाता है।
जब ये आकार में एक निश्चित सीमा तक वृद्धि कर लेता है तब इसके केंद्रक में विभाजन की क्रिया शुरू हो जाती है और ये जो कोशिका इसका ऊपर का भित्ति है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, यह भी बटना, ये भी अंदर की ओर धंसना शुरू होता है और ये हो गया केंद्रक जो कि बटने की प्रक्रिया में आ गई और यहाँ पे क्या हुआ, ग्रोव बन गया। अब धीरे धीरे ये क्या होंगे, सट जाएंगे और उससे पहले ही केंद्रक दो भाग में बटकर अलग हो जाएंगे। अब यहाँ केंद्रक आ गए। अब ये धीरे धीरे ये भित्ति धीरे धीरे अंदर की ओर आते जाएंगे, फिर क्या होगा, और अंदर की ओर आते जाएगा और अंतोगत्वा ये अंदर आते आते आपस में सट जाएगा और फिर कुछ समय बाद ये यहाँ से अलग हो जाएंगे। तो इस प्रकार से एक अमीबा से एक अमीबा से देखिए एक अमीबा से दो अमीबा का निर्माण हुआ। अब यहाँ पे गौर से समझिए कि विभाजन में ये दो बराबर भाग बटे, तो इस दोनों में आप नहीं कर सकते कि जनक कौन है, संतति कौन है, जनक ये है या ये है, ऐसा आप डिफाइन नहीं कर सकते। यही कारण है कि यह बाइनरी फिजन कहलाती, ये बाइनरी फिजन कहलाता है, सरल द्विविभाजन के रूप में इसे जानते हैं। अब आते हैं हम लोग दूसरा टॉपिक पर। आप लोग इस डायग्राम को बनाने के लिए अपना स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे कि आप डायग्राम को आसानी से बना सकें। और अभी तक भी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल के सब्सक्राइब बटन पर जाइए और उसे तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलते रहेगा कि मैं आपके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो दे सकूं। चलिए अब हम आते हैं इसका दूसरा ए टू पर, वो है आपका, आप लोग को याद है दूसरा क्या बताए थे? दूसरा जो आपका था वो लंबवत द्विविभाजन था, वो लंबवत द्विविभाजन या इसको लंबवत सरल द्विविभाजन भी कह सकते हैं।
देखिए ये टर्म मैंने आपके लिए बिल्कुल नया दिया है। वहाँ पे सरल द्विविभाजन था, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, लंबवत द्विविभाजन। यदि आपको कंफ्यूजन हो तो इसे दिमाग से हटा सकते हैं, लेकिन यह भी क्या है, साधारण प्रकार का है। ये लंबे जो जीव गोलाकार नहीं होते, लंबे होते हैं ना, उस पर बटने का भाग है। और चूंकि उसमें यहाँ से भी बढ़ सकता है, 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 अतः मैंने इसे लंबवत सरल द्विविभाजन कहा। यदि आपको विशेष प्रॉब्लम होती है, इसे केवल लंबवत द्विविभाजन याद रखेंगे। इसे अंग्रेजी में लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडिनल बाइनरी फिजन कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि ये एक कोशिकीय लंबे जीवों में होने वाला द्विविभाजन है और इसका जो शरीर होता है ना, वो लंबाई में दो बराबर भागों में बढ़ते हैं। किसमें बढ़ते हैं? लंबाई में दो बराबर भागों में बढ़ते हैं, तो इसे क्या कहते हैं? लंबवत द्विविभाजन कहते हैं। और यह विभाजन प्लाज्मोडियम में भी पाया जाता है। अब इस तरह का लंबवत जो द्विविभाजन है मुख्य रूप से वर्टिसोला युगलिना में पाया जाता है, लेकिन प्लाज्मोडियम में कभी-कभी यह विभाजन पाया जाता है। प्लाज्मोडियम में मुख्य रूप से जो विभाजन पाए जाते हैं वो विभाजन बहुविभाजन के अंतर्गत आते हैं, लेकिन कभी-कभी प्लाज्मोडियम में द्विविभाजन देखी जाती है। अतः आप इसको लंबवत द्विविभाजन के एग्जाम्पल में नहीं लीजिएगा। लंबवत द्विविभाजन में हम लोग मुख्य रूप से वर्टिसोला, युगलिना इस दोनों को रखते हैं। तो बताइए इस दोनों में से कौन सा बताया जाए, वर्टिसोला बताया जाए या युगलिना? समान रूप से तो आप लोग पहला वाला कहते हैं। अच्छा दूसरा, ठीक है, ठीक, ओके। तो दूसरा था युगलिना। तो इसमें हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे युगलिना का। युगलिना यह एक कोशिकीय जीव है जो जलीय होता है। इसमें भी क्या होता है, अनुकूल परिस्थितियों में, अनुकूल परिस्थितियों में द्विविभाजन की क्रिया होती है। और यह जो द्विविभाजन की क्रिया है वह लंबवत रूपों से होती है, अतः इसे क्या कहते हैं, लंबवत द्विविभाजन कहते हैं। युगलिना देखने में कुछ इस टाइप का होता है।
देखिए बीच बीच में आप लोग डाइवर्ट मत क्या कीजिए, कंसंट्रेट रहिए पढ़ाई पर। ये युगलिना है। अब देखिए युगलिना यहाँ पर ऐसे बढ़ता तो एक में पूँछ आता और एक में सिर आता। अतः नेचर ने इसके प्रजनन के लिए, इसके रिप्रोडक्शन के लिए इसमें लंबवत द्विविभाजन की व्यवस्था की है। ये क्या होता है, सबसे पहले ऊपर का भाग दो भागों में बढ़ता है। इसका देखिए विभाजन का जो अक्ष है वो यहाँ, ये विभाजन का अक्ष है, ये इस तरह से बढ़ता है तथा इसे क्या कहते हैं, लंबवत द्विविभाजन कहते हैं। और ये धीरे धीरे धंसते हुए यहाँ तक आ जाएगा और फिर इससे क्या होगा, एक से दो युगलिना का निर्माण हो जाएगा। अब यहाँ पर भी देखिए आप इसमें से भी नहीं कह सकते कि कौन जनक युगलिना है और कौन सा संतति है, चूँकि इसमें शीर्ष से नीचे की ओर विभाजन होता है तो इसे क्या कहते हैं, लंबवत द्विविभाजन कहते हैं। अब लंबवत द्विविभाजन के बाद हम लोग द्विविभाजन का तीसरा प्रकार जाएंगे और वो तीसरा प्रकार कौन सा है कोई बताइएगा? जस्ट अभी मैंने बताया है। एनीवन, एनीवन कोई बताओगे? लंबवत द्विविभाजन के बाद मैंने क्या लिखाया था? उसके बाद मैंने लिखाया था आपको तिर्यक द्विविभाजन। उसके बाद ए थ्री क्या था? तिर्यक द्विविभाजन। इसे अंग्रेजी में ऑब्लिक, इसे अंग्रेजी में oblique binary fission कहते हैं। इसे अंग्रेजी में oblique binary fission कहते हैं। ऑब्लिक किसे कहते हैं आप जानते हैं? बस ऑब्लिक को समझ जाइए, बाइनरी Fission समझ जाइएगा। आप देखिए लिखने में जैसे लिखते हैं दो बटे तीन, ये जो आप बटा मैथ में बोल रहे हैं इसी को हम लोग यहाँ पर इसको अलग कीजिए, इसी को ऑब्लिक कहते हैं, यानी तिर्यक कहते हैं, तिरछे काट, तिरछे करके काटना कहते हैं। तो इस तरह का यानी जब द्विविभाजन क्या हो, या मानिए कोई जीव है और इसमें इस तरह से द्विविभाजन हो तो इसे क्या कहते हैं, ऑब्लिक। इसे ऑब्लिक द्विविभाजन कहते हैं, तिर्यक द्विविभाजन कहते हैं। और यह विभाजन सिरेटियम, सिरेटियम में पाया जाता है। सिरेटियम भी एक कोशिकीय जीव है। सिरेटियम भी क्या है? एक कोशिकीय जीव है। इसके अलावा गोनियोलैक्स वगैरह है जिसमें कि ऑब्लिक द्विविभाजन पाया जाता है। अब हम बात करेंगे इसमें, देखिए इसका जो बॉडी एक्सिस होता है, इसको ऐसे देखिए, ये जो देखने में अलग-अलग जीव अलग-अलग आकृति के होते हैं, या जो बॉडी कटेगा ये इस रूपों में कटेगा। जब इस रूपों में बटेगा तो इसे हम लोग क्या कहेंगे? तिर्यक द्विविभाजन कहेंगे। अब इसका जो चौथा टॉपिक था वो है अनुप्रस्थ, वो चौथा है, ए फोर के रूप में क्या है? अनुप्रस्थ द्विविभाजन। तो चौथा टॉपिक हम लोग देखते हैं, वो टॉपिक है अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ द्विविभाजन। तो अनुप्रस्थ को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? टी एस, ट्रांसवर्स सेक्शन। अनुप्रस्थ को क्या कहते हैं? T S, transverse section, transverse binary fission, transverse binary fission. अब देखिए लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स को समझ जाइए। कंफ्यूजन होता है कि लॉन्गिट्यूडनल किसे कहते हैं और ट्रांसवर्स किसे कहते हैं, तो इसका एकदम सिंपल सा फंडा है। महाभारत देखे थे, उसमें क्या किया गया था, जरासंध को जिस तरह से चीरा गया था ना, उसे समझ जाओ लॉन्गिट्यूडनल, उसे क्या समझ जाओगे? लॉन्गिट्यूडनल। और ये जो कृष्ण जी का चक्र जाकर क्या करता था, मतलब जिस सेक्शन में काटता था उसको क्या समझ जाओ? ट्रांसवर्स। अब यहाँ काटने की बात नहीं है, यहाँ क्या करें, रिप्रोडक्शन की बात है, ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन की बात है। तो यानी आप तो समझ गए होंगे कि जब किसी जीव के शरीर क्या होते हैं, इस तरह से करते हैं, मतलब इसका विभाजन का अक्ष क्या होता है कि अपर एंड लोअर के बीच के भागों से दो बराबर भाग में बांटता है, तो उसे क्या कहते हैं? अनुप्रस्थ द्विविभाजन कहते हैं। और अनुप्रस्थ द्विविभाजन वह पैरामीशियम और डायटम, जीवाणु इत्यादि में पाए जाते हैं। किस किस में पाए जाते हैं? पैरामीशियम, पैरामीशियम, डायटम जीवाणु, पारामीशियम को अंग्रेजी में पारामी P A R A M E C I U M, diatom D I A T U M, और जीवाणु को क्या कहते हैं? बैक्टीरिया कहते हैं। तो ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। तो इसमें क्या होते हैं? ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन पाए जाते हैं। तो अब बताओ इसमें से कौन सा बताया जाए? पैरामीशियम बताया जाए कि डायटम बताया जाए, जीवाणु बताया जाए, कौन सा बताया जाए? मतलब सोच के बोला कि एक नंबर वाला जो आसान होता है तू नहीं बोलेंगे, दो नहीं बोलेंगे, तीन बोलेंगे, कोई बात नहीं। पैरामीशियम तो आपको सब जगह मिलता है, हम दोनों बताते हैं। जीवाणु ही पहले तुम लोग जो पूछे वही बताते, पहला बता देते जीवाणु। अब देखो ना बुर्बक तुम लोग कैसन काम किया, पढ़ाए थे कि जीवाणु गोलाकार भी होता है तो उसे कोकस कहते हैं, लंबा होता है तो उसे बेसिलस कहते हैं। अब लंबा जीवाणु तो हम लोग ऐसे भी बना देते हैं, ये भी क्या है? जीवाणु है, इसमें जिसमें सिलिया है, सिलिएटेड जीवाणु है, ये क्या है? जीवाणु है। ठीक, अब इसमें देखो कि यदि इस प्रकार से इधर से या इधर से काटेंगे तो ये होगा, ये नहीं होगा, ये क्या हो जाएगा? तिर्यक होगा, बिल्कुल सही। तो आप क्या करेंगे, ना इधर से ना इधर से, ये क्या हो जाएगा? गलत होगा। तो इसको कैसे बांटेंगे, ये कैसे बढ़ता है? ये जीवाणु है आपका, ये जीवाणु कौन सा जीवाणु का टाइप हो जाएगा? ये हो जाएगा बेसिलस। लंबा है, लंबा शरीर वाले जीवाणु क्या कहते हैं? बेसिलस कहते हैं। तो ये कैसे बटेगा? ये बिल्कुल देखो इस तरह से बटेगा। इसका जो भित्ति है ये यहाँ से अंदर की ओर धसेगा। ये नहीं है कि एक बार चाकू मकते हैं, चाकू लेंगे और जैसे खीरा को मन है लंबाई में काटने के लंबाई में और बगल से बगल में काट, वैसे नहीं कटेगा, इस तरह से कटेगा और जो पदार्थ है वो एक दूसरे में डिस्ट्रीब्यूट हो, होगा। और धीरे धीरे क्या होगा, ये यहाँ से सट जाएंगे, ये यहाँ से सटेंगे और ये इधर और ये इधर अलग हो जाएगा। ये एक बेसिलस हो गया, ये एक बेसिलस हो गया और ये जो हो गया ये दूसरा बेसिलस हो गया। तो देखो कितना आसान था। तुम लोग तो सोच के बोला कि सर को कहेंगे कि सर जीवाणु बताइए, तो जीवाणु तो क्लिष्ट होगा। ये बहुत आसान था। इसके साथ हम आपको पैरामीशियम भी यदि आप कहोगे तो बता देंगे। अच्छा बना लोगे, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए आप लोग जैसा कहेंगे हम वैसा ही बताएंगे, लेकिन इस तरह से देख लीजिए यह क्या है, अनुप्रस्थ विभाजन है। लेकिन एग्जाम्पल पर पढ़ाने में जैसा कहेगा वैसा नहीं पढ़ाएंगे हम, वही जो आपके लिए ज़रूरी है। पढ़ाई आपसे अलग नहीं हो सकती, मेरे विचारों से अलग जिस तरह का पढ़ाई होना चाहिए उससे अलग नहीं होगा। इस प्रकार देखिए हम लोगों ने हम लोगों ने क्या किया कि विखंडन का, विभाजन का केवल और केवल एक भाग पढ़ा। वो भाग क्या था? वो था आपका द्विविभाजन। अब आते द्विविभाजन को ये पॉइंट दिए थे, इसका दूसरा भाग क्या आ जाएगा? कौन बताओगे उधर से? दूसरा क्या बताए थे अभी जस्ट पहले? अरे कहाँ ध्यान रखता है, अरे पढ़ लो, पढ़ लो, अभी समय है, ठीक, यहाँ ध्यान रखो। दूसरा क्या बताए थे? बी नंबर में क्या होगा? अभी तक आपका प्रोसेसर काम नहीं किया है रे। पहला मैंने आपको बताया द्विविभाजन और दूसरा बताया बहुविभाजन। दूसरा क्या है? बहुविभाजन। देखो यह जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मल्टीपल फिजन, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सोच लो। सामान्य रूप से क्या कहा जाता है कि बहू आई नहीं घर बट गया। अरे बुरबका, उसको जाके कौन समझाएगा? बहू मतलब ही बहुत होता है, बहु मतलब ही क्या होता है? बहुत होता है। तो बहु विभाजन का तात्पर्य हो गया बहुत भागों में बटना, यानी जब दो से अधिक भागों में बटेगा तो उसे क्या कहेंगे? बहु विभाजन कहेंगे। यानी क्या कह रहे हैं कि यह ऐसा विभाजन है जिसमें किसी जीव का शरीर दो से अधिक बराबर भागों में बढ़ता है। दो से अधिक कौन भाग बढ़ता है? बराबर भागों में बढ़ता है, तो उसे बहु विभाजन कहते हैं। यानी जब किसी जीव का शरीर दो से अधिक बराबर भागों में बढ़ता है, तो बाबू बहु विभाजन की जो क्रियाएं हैं वो बहुत सारे जीवों में पाए जाते हैं। उसमें मुख्य रूप से क्या आता है? प्लाज्मोडियम, उसके अतिरिक्त मोनोसिस्ट। इन दोनों में जो बहुविभाजन की क्रिया है ना, इनके अनुकूल परिस्थितियों में पाई जाती है। मतलब इनमें जनन का, अलैंगिक जनन का मुख्य विधि क्या है? मल्टीपल फिजन है। कौन कौन से बताया? प्लाज्मोडियम। पहला क्या बताया मैंने? प्लाज्मोडियम। पहला था आपका प्लाज्मोडियम, और दूसरा मैंने क्या बताया था आपको? दूसरा बताया मोनोसिस्ट, ध्यान रखना। दूसरा है मोनोसिस्ट। तो इस दोनों में क्या होता है? अनुकूल परिस्थिति में। इसमें पूछता है, इसमें क्या होगा? अनुकूल परिस्थिति में होगा।
अनुकूल परिस्थिति में होता है। अब आते हैं इसके अतिरिक्त किस में होता है? अमीबा में। इसके अतिरिक्त अमीबा में देखो यहाँ पे गौर से समझना, अमीबा में द्विविभाजन होता है, मुख्य रूप से उसका जनन का क्रिया क्या है? द्विविभाजन है। लेकिन द्विविभाजन के अलावे भी अमीबा में क्या होता है? वो होता है बहुविभाजन। लेकिन इसमें जो इसमें जो द्विविभाजन बहुविभाजन होगा वो कैसा होगा? प्रतिकूल परिस्थितियों में। इसमें क्या होगा? प्रतिकूल परिस्थितियों में होगा। तो बताइए अब इस दोनों में से कौन सा या कौन सा टॉपिक बताया जाए। तो चलिए, अच्छा प्लाज्मोडियम, चलिए ठीक है, वेल तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव आता है अमीबा में बहुविभाजन पाए जाते हैं, तो क्या लिखोगे? प्रतिकूल परिस्थितियों में, ठीक। और या ऐसे देगा प्रतिकूल परिस्थितियों में बहुविभाजन पाए जाते हैं, तो वहाँ पे फटाफट प्लाज्मोडियम मत मारना, वहाँ पे क्या मारना है? वहाँ पर अमीबा। देखो प्लाज्मोडियम में समान परिस्थितियों में जो जनन होता है वो क्या होता है? बहुविभाजन से होता है। जबकि अमीबा में समान परिस्थितियों में क्या होता है? द्विविभाजन की क्रिया होती है। और जब उसमें प्रतिकूल परिस्थिति, प्रतिकूल परिस्थिति मतलब कि भोजन भात नहीं मिलेगा, टेम्परेचर बढ़ गया, उसके जीने के अनुकूल नहीं होगा, नमी की कमी हो जाएगी, तो ऐसे स्थिति में उसमें क्या होगा? बहुविभाजन की क्रिया होगी। तो चलिए प्लाज्मोडियम देखते हुए। प्लाज्मोडियम को हम लोग राउंडेड प्लाज्मोडियम ही ले लेते हैं। राउंडेड प्लाज्मोडियम ये कहे क्योंकि अलग अलग अवस्था में अपने आकार को बदल लेता है, ये मनुष्य में रोग भी उत्पन्न करते हैं। देखिए यहाँ पे ये प्लाज्मोडियम है। प्लाज्मोडियम में क्या होता है कि ये आकार में थोड़ा ही वृद्धि करेगा, कर लिया वृद्धि, इसका केंद्रक लगातार बढ़ के एक से दो, दो से चार, चार से आठ केंद्रक का निर्माण कर लेगा। गिनो सात को पुर गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ पुर गया। अब जब केंद्रक का विभाजन समाप्त हो जाएगा ना, तब इसमें क्या होगा? साइटोप्लाज्म का विभाजन होगा। अब इसमें क्या होगा? इस सभी ये जो आठ केंद्रक में बटे बटा है यहाँ पे, ये जो आठ केंद्रक में बटा है, इसके चारों ओर क्या हो जाएंगे? इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म है, कोशिका द्रव है, वो बटना ही लगेगा। ये अब देखिए केंद्रक के बटने की क्रिया को क्या कहते हैं, ठीक से याद रखिएगा। केंद्रक का बंटवारा क्या कहलाता है? कैरियोकाइनेसिस। और जब साइटोप्लाज्म बटेगा तो इसे साइटोकाइनेसिस यहाँ तक क्रिया हो गया, इसका जनन पूरा हो गया। अब क्या होगा, ऊपर का भित्ति बरस्ट करेगा, फटेगा, और फटने के बाद क्या होंगे, ये सभी मुक्त हो जाएंगे। इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से प्लाज्मोटोमी में भी घटनाक्रम आएगी, लेकिन ध्यान रखिएगा प्लाज्मोटोमी में जब ऐसे बनाएंगे तो बेसिक अंतर वहाँ पे बताएंगे, लेकिन यहाँ समझ जाइए। प्लाज्मोडियम में सर पर एक केंद्रकीय है, इसका एक केंद्रक बार बार बढ़ के बहुकेंद्रकी संरचना बनाई, और बहुकेंद्रकी संरचना बनने के बाद बहुकेंद्रकी संरचना बनने की क्रिया क्या कहते हैं, कैरियोकाइनेसिस। उसके बाद साइटोप्लाज्म का विभाजन हुआ, और साइटोप्लाज्म के विभाजन होने के बाद यह मुक्त होकर अलग आप प्लाज्मोडियम दो से अधिक आठ प्लाज्मोडियम का निर्माण कर लेते हैं। अब आते हैं इसका लास्ट टॉपिक, जो तीसरा टॉपिक था विभाजन का, वो क्या था? जोर से बोलो, जोर से बोलो, बोलो जोर से।
कोशिका विभाजन।
कोशिका विभाजन नहीं, बुरबा खाते ना, कोशिका द्रव्य विभाजन। कोशिका सब तो कोशिके बट रहा था, वो क्या है?
कोशिका द्रव्य।
कोशिका द्रव विभाजन। इसको एक शब्द में क्या बोले थे? कोशिका द्रव विभाजन को क्या कहते हैं? प्लाज्मोटोमी। इसे क्या कहते हैं? प्लाज्मोटोमी। देखिए प्लाज्मोटोमी, मैंने ये डायग्राम जानकर छोड़ दिया, अभी इसको मिटाएंगे बाद में, लेकिन आपको थोड़ा सा इसमें समझाना है। सी नंबर, इसको सी करो, सी नंबर। आपने जब बहुविभाजन पढ़ा था तो वो एक कोशिकीय एक केंद्रक वाली कोशिका में हो रही थी, उसमें पहले केंद्रक बट के बहुकेंद्रकी बना और फिर क्या हुआ, कोशिका द्रव्य बटा और फिर ये मुक्त होकर ये स्वतंत्र जीवन बिताने लगी। लेकिन कोशिका द्रव्य विभाजन इससे अलग होता है। कोशिका द्रव्य विभाजन की क्रिया बहुकेंद्रिकीय एक कोशिकीय जीवों में होते हैं, मतलब वैसे कोशिकीय जीव जिसमें एक से अधिक केंद्रक पाए जाते हैं। तो मतलब देखो ये पहला वाला आप डिलीट मार देते हैं, ये क्या हो गया, डिलीट मार दिया। और यहाँ पे आप कैरियोकाइनेसिस भी नहीं होगा क्योंकि ये ऑलरेडी बहु, ये क्या है, ऑलरेडी क्या है, मल्टी न्यूक्लिएट फॉर्म में है। तो सबसे पहले इसमें एग्जांपल बता देते हैं, ओपेलिना, Opalina, O P A L I N A, इसी को लिखा हुआ मिल जाएगा ओपेलाइना, पढ़ लो ओपेलाइना, बस समझना है कि ओपेलिना में इस तरह का होता है। इसके अलावा महाअमीबा पचास हजार से अधिक उसमें केंद्रक होते हैं। महाअमीबा में भी देखो ना, अमीबा क्या हुआ, द्विविभाजन भी उसमें सरल द्विविभाजन, द्विविभाजन में भी पाया जाता था। उसके बाद क्या हुआ, बहुविभाजन भी प्रतिकूल परिस्थिति में, और महाअमीबा जिसमें अनगिनत जो केंद्रक होते हैं उसमें क्या होता है, कोशिका द्रव्य विभाजन भी होता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, ओपेलिना की बात करते हैं। तो ओपेलिना क्या है, एक बहुकेंद्रकीय, ये इस तरह का संरचना नहीं होता। ओपेलिना का स्ट्रक्चर थोड़ा अलग होता है, चूँकि रिलेटिव व्यू में हमें बताना था जाता इस संरचना को रख लिए तो क्या होगा, वो बहुकेंद्रकीय संरचना है। ये क्या है, बहुकेंद्रकीय संरचना, बहुकेंद्रकीय संरचना है। तो इसमें केंद्रक, ये क्या है, बहुकेंद्रकीय संरचना है, ऑलरेडी अनगिनत केंद्रक है। तो इसमें केंद्रक का विभाजन नहीं होकर पहले साइटोप्लाज्म का ही विभाजन हो जाएगा, यानी साइटो साइटोकाइनेसिस की क्रिया ही पहले हो जाएगी। अब साइटोकाइनेसिस हो गया, साइटोकाइनेसिस के बाद क्या हुआ, मिट्टी फटा और ये सब मुक्त हो गए। और मुक्त होने के बाद फिर ये क्या करेंगे, मुक्त होने के बाद अब इसमें आकार में वृद्धि करेगा और इसका केंद्रक भी क्या करेगा, बटेगा। इसका केंद्रक एक से दो, दो से चार, आठ, मतलब जितनी संख्या इसके एडल्ट में पाई जाती है केंद्रक की, उतना संख्या बना लेगा बारी बारी से। अब जाके इसमें क्या हुआ, कैरियोकाइनेसिस हुआ। अब देखिए यही अंतर है किसमें, बहुविभाजन में और कोशिका द्रव्य विभाजन में। बहुविभाजन क्या हुआ, पहले केंद्रक का विभाजन हुआ, कैरियोकाइनेसिस हुआ था, एक केंद्रक से बहुत केंद्रक बने थे और फिर कोशिका द्रव्य बटा था और उसके बाद अलग होने के साथ क्रिया संपन्न हो गई। जबकि जबकि इसमें क्या हुआ, कोशिका द्रव्य विभाजन में क्या हुआ, ये ऑलरेडी बहुकेंद्रकीय संरचना है, यहाँ से ये क्या हुआ, पहले कोशिका द्रव्य के विभाजन हुआ, मुक्त हो गया और फिर कैरियोकाइनेसिस द्वारा अपनी संख्या को, केंद्रक की अपनी नॉर्मल संख्या को बना लेता है। इस प्रकार से हम लोग फिजन को समाप्त करते हैं। आप इसे बार बार वीडियो को देखकर समझ सकते हैं और यदि किसी को कोई प्रॉब्लम हो, समझने में समस्या हो, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मैं कमेंट सेक्शन को हमेशा ऑन करके रखता हूं, जिससे कि मैं आपके प्रश्नों का उत्तर वीडियो बना के भी दे सकूं। और अब तक भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो quick biology hub Prakash sir AP को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको बायोलॉजी ही नहीं अलग अलग प्रकार के नई जानकारियाँ आपको यूट्यूब के द्वारा यूट्यूब चैनल से मिलते रहेगी। धन्यवाद।